हाई फ्रेंड्स मदू किचन में आपका सबका स्वागत है आज हम बनाने वाले हैं रबड़ी शाही टुकड़ा इसके लिए मेरे पास लगभग एक लिटर डूद है और एक कटोरी शक्कर है तो सबसे पहले जो है हम रबड़ी की तयारी करेंगे इसके बाद मेरे जो दूद है मेरे पास में वो मैं कड़ाई में डाल दूँगी क्योंकि हम पहले रबड़ी की तयारी कर रहे हैं आपको मेरे वीडियो कैसे लग रहे हैं प्लीज बताईए दूद को हम सबसे पहले हाई फ्लेम पे रखेंगे ताकि दूद में उबाली आ जाए बाद में उसको धीरे धीरे लो फ्लेम पे कर देंगे ताकि हमारा दूद जो है वो जले नहीं दूद को अच्छे से हिलाना है देखिए दूद में उबाली आना शुरू हो गई है ये डिश बहुत अच्छी बनती है ज्यादा समय लगता नहीं है देखिए दूद में मलाई आना शुरू हो गई है दूद हमारा आप गाड़ा हो चुका है दूद गाड़ा होने के बाद ही हम इसमें चीनी एड करेंगे अब मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ चीनी को भी अच्छे से दूद में मिक्स कर लेना है रही हूँ हमारी रबडी जो है वो तैयार हो गई है अब मैं इसे एक बर्तन में निकाल रही हूँ अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा तो प्लीज लाइक किजिए और शेर किजिए रबडी के ऊपर में थोड़े से बादाम डाल दूँगी देखे हमारी जो रबडी है वो तैयार हो चुकी है आप भी इस तरह से बनाईए इसे फ्रेज में रखे ठंडी ठंडी सर्फ कीजिए अब हम करेंगे साही टुकड़े की तयारी रबड़ी हमारी बन चुकी है टुकड़े की तयारी करनी है तो इसमें लगने वाला जो सामान है वो मैं आपको पहले बताऊंगी रबडी जो मैंने अल्रेडी तैयार करके रख ली थी ब्रेड उसके मैंने स्लाइस करे वे छोटे-छोटे और तलने के लिए घी और थोड़े से बादाम जो मैंने बारी कट कर ली है अभी मैं गैस अन कर रही हूँ गैस के ओपर एक पैन रखा है मैंने पैन के अंदर में घी डाल रही हूँ आप चाहे तो तेल बटर कुछ भी यूज़ कर सकते है घी को अच्छे से गरम होने दिना है गी करम होने के बाद हम इसमें ब्रेट के टुकड़े डाल देंगे अच्छे से हमको सेखना है घी के अंदर ब्रेट को अब हमने पलट के देखा कि वह एक तरफ से अच्छे से सीख गया है तो दोनों साइट से सीखना है इसलिए दूसरी तरफ भी पलट दें यह देखे ब्रेट जो है वह पूरी तरह से अच्छे से लाल लाल हो गई है इसके बाद जो है वह ब्रेड मैंने पलेट में निकाल ली है अब एक एक करके मैं ब्रेड को सजा रही हूं इसके बाद जो मैंने रबडी बना के रखी थी वह रबडी को उसके उपर ब्रेड के उपर डालना है अपने को क्योंकि अपन शाही टुकडा बना रहे हैं यह खाने में मिठाई बहुत अच्छी लगती है आप लोगों भी ट्राइ कीजी प्लीज बना के इसके उपर में थोड़े से बादाम की जो टुकडे किये थे मैंने वो रख दिये यह तैयार हो गया मेरा शाही टुकडा आप मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए त्युक्त